मकर रासी वालों का आज का रासी फल्ले याने की 7 अप्रेल 2020 का रासी फल्ले तो जैसी आराम दोस्तों आईए आज के वीडियों की सुरुआत करते हैं और जानते हैं पोड़े बिस्तार से आपके आज के दिन के बाड़े में दोस्तों इस वीडियों को देखने के बाद अगर आपके मन में कहीं कोई शंका हो कहीं कोई शबाल हो कहीं कोई प्रस्न हो तो इस वीडियों के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा वाटसेप नमबर दिया हुँ है उस नमबर पे आप मैसेज कर सकते हो तो अब बात करते हैं 7 अप्रेल के पंचांग के बाड़े में आज तिथी है चतुर दसी नक्षत्र है उत्तरा फालगुनी पक्ष है शुकल पक्ष और दिन है मंगलवार आज के दिन शुर्य उदय हो रहा है छे बज के तीन मिनट में और शुर्यास्त है छे बज के 42 मिनट में चंद्रोदय है पांच बज के 69 मिनट पी एम में और चंद्रास्त नहीं होने वाला है रितू है वशंत आज का दिन काल है बारह घंटे 38 मिनट 46 से केंड का महिना है चेत्र आज आप के लिए शुभ समय है 11 बज के 58 मिनट से 12 बज के 48 मिनट तक और अशुभ काल सुरू होता है शुभ के 8 बज के 35 मिनट से 9 बज के 26 मिनट तक दिशा सूल है उत्तर दिशा की ओर तो ये था आज का पंचांग अब जानेंगे आपके आज के दिन के बारे में दोस्तो इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का भाग्यशाली रंग भाग्यशाली अंक और अनोखा तोटका है तो आप उसे भी देखें और फॉलो करें आपका शमय शांदार हो जाएगा और इस वीडियो को आप लाइक कर दें और इस चैनल को सबस्क्राइब कर लें इसके बिल आइकन को ओल पे आउन कर दें वीडियो को पूरा देखने के बाद हर जग सेयर भी कर दें ताकि बांकी लोग भी इसका फाइदा उठा सके हैं तो दोस्तों सबसे पहला है आपका श्वास्त तो आज के दिन आपको अपने श्वास्त का ध्यान रखना होगा अपने खान पान का अपने रहन सहन का आपको ध्यान देना होगा क्योंकि श्वास्त के लिहाद से आज का दिन आपके लिए शामानने से थोरा सा नीची रहने वाला है इस बात को आप याद रखें वैसे अगर आपके धन समपत्ते की बात करें तो पैसों के लिहाद से आपका शम्ह सही रहने वाला है आज आपके पास पैसे रहेंगे और उन पैसों का प्रियोग अपने जीवन में आप कर पाओगे आपको पैसों की कहीं कोई दिक्कत नहीं होने वाली है वैसे अगर आपके घर परिवार की बात करें तो आज आपका परिवारिक जीवन भी अच्छा रहने वाल है अगर आपके घर परिवार में आज से पहले कहीं कुछ दिक्कत हो गया हो आपके परिवार में तनाव का माहौल हो या कोई भी परिवारिक समस्या हो तो आप सबसे पहले अपने घर पडिवार के माहौल को बेहतर करने का प्रयास करें अगर आप बेहतर करने का पहल करते हैं तो आपका पाडिवारिक जीवन सानदार हो जाएगा लेकिन दोस्तों प्रेम शंबंध के लिहाद से आपका शमय ज्यादा अच्छा नहीं रहने वाला है आज के दिन आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका के साथ आपका थोड़ा बहुत बहस होगा नोक जोक होगा जिसके वजह से आपका प्रेम संबंध जियादा अच्छा नहीं रहने वाला है इसके बाद आता है आपका कामकाज तो कामकाज के लिहाद से आपका शमय काफी जियादा बेहतर और शांदार रहेगा आज के दिन अगर अपने काड़े छित्र में आप कुछ बदलाब करना चाहते हो कुछ नया करना चाहते हो तो आप करें लेकिन वो बदलाब आप वर्क फ्रॉम होम के माध्यम से करें तभी आपका काड़े छित्र बेहतर होगा आज आपके लिए भागेशाली अंक है नौ और शुभ रंग है आपके लिए काला और नीला दोस्तों आज के दिन आप शनिरेव की पूज़ा करें और पीपल के ब्रिक्ष में जल चढ़ाएं इस उपाई को फॉलू करने से आपका शमय शांदार हो जाएगा मिलते हैं फिर